कि इन तीनों विषयों में बहुत ज्यादा फोकस लोगों का रहता है, सुप्रीम फोकस। ये वो विषय है जहां पर लोग कम काम करते हैं क्योंकि उनको लगता है जीएजीएस में ज्यादा नंबर आने नहीं है, चलो इग्नोर कर देते हैं, और इस बार तो अब पेपर क्वालिफाइंग है प्री का, तो जीएजीएस देखने की जरूरत नहीं है। ये एक मिस्टेक आपका पूरा खेल बिगाड़ सकती है। इसका रीजन बताता हूं। आपने जितनी भी तैयारी करी होगी, आप अब देख रहे होगे कि मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग में आपके मार्क्स सेचुरेट हो गए होंगे। जो भी एक स्तर आपको बनाना था आपने बनाया है, मार्क्स लगभग उसी के आसपास हर मार्क में रिपीट हो रहे होंगे, एक सेचुरेशन आ जाता है, अपने स्कोर का एक सेचुरेशन होता है, ठीक है। लेकिन जीएजीएस ऐसा होता है, ये बहुत फ्लक्चुएट कर रहा होगा, आप देख रहे होगे कभी 10 आ रहे हैं, कभी 15 आ रहे हैं, कभी 20 आ रहे हैं, कभी किस्मत से 25 भी आ गए। लेकिन एक चीज का हमेशा ध्यान रखना कि अब एक तो जीएजीएस मेंस में आना है, और एक चीज देखना, लेटर से आपका स्तर है कि आपकी जीए कमजोर है, आप 10 ही नंबर लाते हो, 10 मार्क्स लाते हो। यहां मान लिया मैथ्स में आप 45 लेके आ रहे हो, अब 45 में और इंप्रूव करने का स्कोप सिर्फ 5 नंबर का है, और वो भी बेटा जिस दिन तुम्हारी किस्मत होगी तभी आपके 25 में 25 सही जाएंगे और 50 आएंगे। तो अब ये खेल दिन का है, किस्मत का है, कि 50 में 50 आ जाए। हर मॉक में कोई 50 में 50 नहीं ला पाता है, जो एक मार्क में लाएगा अगले में गिर के 45 से 47.5 हो जाता है, क्योंकि नेचर ऐसा होता है, you can not get 50 marks in every paper. But जो 10 नंबर है इसको बढ़ाने का स्कोप देखो है, ये 10 नंबर डेफिनेटली अभी आपको 40 नंबर स्कोर करना बाकी है आपके लिए। There is huge scope of improvement, इस 10 को 20 बनाने का स्कोप है। The only difference between 10, 20 और मे बी 25 मार्क्स और 30 मार्क्स, मैं नहीं कर रहा हूं जीए में अगर आपके 10 आ रहे हैं तो आप 30 नंबर टारगेट करो, नहीं करना है, बट कम से कम 20 नंबर तो ला सकते हो आप। क्या करना है आपको, क्विक रिवीजन। Let's say polity की बात करते हैं, तो पॉलिटी के जो भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं लाइक आर्टिकल्स हैं, अनुच्छेद हैं, संशोधन है, ये सारी चीजों को ना लूसेंट से रिवाइज कर लो, ठीक है। लूसेंट एक अच्छी किताब है इन टर्म्स ऑफ रिवीजन, बहुत कंडेंस्ड फैक्ट्स दिए हैं, इनको आप रिवाइज कर लो, या फिर आप किसी ऐप में पॉलिटी के एमसीक्यू दे दो। बेहतर है कि आप लूसेंट से रिवाइज कर लो पॉलिटी को एक बार, ठीक है। ऐसे ही हिस्ट्री, हिस्ट्री को आप लूसेंट से रिवाइज कर लो। तो कई लोग होते हैं जो जीएस को साल भर इग्नोर करते हुए आते हैं, उतनी बेहतर तैयारी नहीं है और मार्क्स मॉक में आते नहीं है, तो इसको छोड़ने लगते हैं। हमारी आदत होती है कि जो चीज़ में हम अच्छा ना कर पाए उसको ना करें, ठीक है, कम करें, इन पे फोकस करें कि इनसे निकल तो जाएगा, ऐसा नहीं है बेटा, यहाँ स्कोप है अभी। और महीना भर अगर आप जीए को, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि दिन भर जीए पढ़ो, नहीं, बट जीए को इज्जत बराबर दो, एटलीस्ट आप 25% इज्जत तो जीए को दो, तो आपके स्टडी में से 25 से 30% समय जीए जीएस को जाना चाहिए, इतनी इज्जत का हकदार यह है। और अगर आपके ये बाकी सब्जेक्ट बहुत बेहतरीन हो चुके हैं तो आप इवन 30% टाइम, 40-35% टाइम भी जीए जीएस को दे सकते हो। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप अननेसेसरीली बाकी सब्जेक्ट पढ़ना छोड़ दो और ये करो, आपकी जो स्ट्रेंथ है उसको भी रिवाइज तो करना ही है, बट इसको इज्जत दो, ठीक है, क्योंकि यहाँ स्कोर करने की एबिलिटी बहुत ज़्यादा है। जो बच्चे जीए जीएस पर बिल्कुल काम नहीं करते हैं, एग्जाम के एक महीना पहले इसको बिल्कुल छोड़ देते हैं कि चलो वैसे निकाल लेंगे 3 सब्जेक्ट में, कई बार धोखा खा जाते हैं।